हेलो फ्रेंड अस्तेला मौलेकूम कैसे हैं आप सब लोग आप सब लोग ठीक होगे और रमजान में बहुत ही खुप्सुरत परीके से जा रहे होंगे और देखिए जी मोसम का हाल कैसा बना हुआ है पॉन में धूप नहीं आ रहे हैं लेकिन बहुत ज्यादा कड़ धूप निकली हुए और बहुत ज्यादा शदीग गर्मी हो रहे हैं तो चलते हैं अभी किचन की तरफ आप मोसम का लुथ उठाईए और आज हम बनाने वाले मिल्क जैली जो बहुत ही ज्यादा अच्छी बनती है और इसमें एक पाउच में चार पाउच आते हैं चोटे चोटे तो एक पाउच हमने डाल दिया है अलग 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 फ्लेवर के आते हैं और थोड़ी सी शक्कर हम डालेंगे चार या पांच च और यहां पर हमने शक्कर डाल दी है और फिर चम्मच चलाते रही अगा नहीं तो नीचे से पतीला जल जाएगा हमने गयास की फ्लेम थोड़ी सी लोकर रखी है और यहां पर हमने काच्छ बदाम पीस कर रख दिये थे क्यूंकि ज्यादा डालेंगे तो मुह में आता है जो तो बिल्कोल भी पसंद नहीं आता थोड़ा सा हलका हलका आए तो चलता है तो अभी बराबर का चम्मच चलाते रहिए चलाते रहिए और आजु बाजु वाली जो मलाई है वो भी हम उसमें डालते रहेंगे और फिर अभी हम ले लेंगे एक थाल में पानी और इसको ठंडा कर देंगे तो इसमें भी चम्मच को चलाते रहना है और दो तीन बार पानी निकाल देना है और यहां पर हम छोटी छोटी प्याली में सर्व करेंगे देखो दूद भी नीचे गिर पड़ाता और यह है शुगर स्टीक जो बच्चों को बहुत स्यादा पसंद आती है तो इ यह चोटी चोटी प्याली को फ्रीज में रख देंगे और सब को देंगे इंशा आल्ला तो यहां पर काजू बादम काजू बादम हमने डाल दिया है और देखिए फाइनल लोग कैसा है बताना जरूर और आपको कैसा लगा और आपको पसंद आया हो तो प्लीस लाइड भी अगया था और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाया तो प्लीस लाइक शेर एंड सब्सक्राइब श्यूक्रिया